हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Udit Narayan Vishwakarma और स्वागत है आप सभी का Udit Pharmacy यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ ward boy के बारे में। यहाँ पे बहुत से आप लोग का डिमांड था कि एक आप ward boy पे वीडियो बनाइए। अगर हम hospital में ward boy ka job करना चाहते हैं तो हम कैसे पा सकते हैं, then ward boy का hospital में क्या काम होता है और हमें कितनी सैलरी मिल सकती है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको कम्प्लीटली बताने वाला हूं कि अगर आप एक ward boy बनना चाहते हैं तो कैसे बन सकते हैं, ward boy बनने के बाद hospital में आपको कौन-कौन सा काम करना पड़ता है, देन आपको कितना सैलरी मिल सकती है। सो फ्रेंड्स, ward boy बनने के लिए बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ आपको नॉलेज नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा स्टडी की यहाँ पे ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप सिंपली 8वीं, 10वीं या 12वीं पास है तो अलग-अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के हिसाब से आप जॉब पा सकते हैं। यहाँ पे बहुत से hospital में अगर आप 8वीं पास हैं तब पर भी आपको जॉब मिल सकता है। पहले ये, अ, I think कि अभी जो रिटायर हो चुके हैं, कुछ हमारे कॉन्टेक्ट में भी ऐसे एक दो लोग हैं जो कि, अ, ऑलमोस्ट हम लोग के दादाजी, अ, टाइप के हैं, तो वो 5वीं पास या फिर लिखने जानते हैं ढंग से, अ, थोड़ा बहुत, तो उन लोगों को जॉब मिल जाती थी। लेकिन अभी के, अ, केस में क्या है कि अगर आप 8वीं पास है, आपको हिंदी और इंग्लिश की ठीक ठाक समझ है, या फिर कहीं ना कहीं बहुत से, अ, hospital में 10वीं या 12वीं तक का रिक्वायरमेंट होता है। अगर आप इसी के साथ साथ मेडिकल का कोई भी ट्रेनिंग सर्टिफिकेट लाइक यहाँ पे, अ, 6 मंथ या 3 मंथ के बहुत से अलग-अलग यहाँ पे सर्टिफिकेट कोर्सेज चलाए जाते हैं, तो अगर आप ये किए हुए हैं तब तो बहुत अच्छी बात है। कैसे पा सकते हैं तो यहाँ पे मैं आपको बता दिया कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया या फिर बहुत ज़्यादा स्किल नॉलेज स्टडी की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप 8वीं पास या 10वीं पास या 12वीं है तब पर भी आपको मिल सकता है। इसी के साथ साथ अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेट 3 महीने का 6 महीने का है तो बहुत अच्छी बात है। इनकी सैलरी क्या होती है तो ये एक Ward boy की सैलरी यहाँ पे 10 से 12 हज़ार स्टार्टिंग हो सकती है, देन 15 से 20 हज़ार 25 हज़ार तक मैक्स टू मैक्स सैलरी मिल सकती है एक hospital में ward boy को। Ward boy का काम होता है कि hospital में जो बेड लगे होते हैं, यानी कि वार्ड में जो बेड लगे होते हैं उन पे चादर बिछाना, उनको ठीक ठाक मैनेज करना, वार्ड के साफ सफाई का ध्यान रखना। ध्यान रहे, साफ सफाई का ध्यान रखना, साफ सफाई करना नहीं। जो साफ सफाई वाले होते हैं उनसे कह करके अगर कहीं गंदगी पड़ी है, कहीं कूड़ा पड़ा है, डस्टबिन भर चुके हैं, तो सभी चीज़ें मैनेज कराना। अगर कोई बेड गंदा है, उस पर जो बेडशीट वगैरह लगी हुई है, तो सभी चीज़ें मैनेज करवाना। ध्यान रहे कि करना नहीं, ऐसा नहीं कि बेड गंदा है तो वो बेडशीट गंदा है तो साफ़ आप ही को करना है, नहीं। अगर आप एक ward boy हैं तो आपको साफ़ करवाना है। साथ में नर्स का हेल्प करना, और अगर कोई पेशेंट इमरजेंसी केस में आता है तो स्ट्रेचर पे बैठाना, लाना, ऊपर ले जाना, नीचे ले जाना, ये सब आपका ही काम होता है।
इसी के साथ साथ नर्स को न रहने पे बाकी वो सारा काम करना जो नर्स करती है, यानी नर्स के असिस्टेंट के रूप में भी आपको काम करना पड़ेगा, फार्मासिस्ट के असिस्टेंट के रूप में भी आपको काम करना पड़ेगा और डॉक्टर के असिस्टेंट के रूप में। तो यहाँ पे जो नर्सेस होती हैं, जो और टेक्नीशियन होते हैं या फिर जो फार्मासिस्ट होते हैं वो तो हैं ही, लेकिन उनके सपोर्टिंग में आपको भी काम करना पड़ेगा। तो इसके लिए अप्लाई कैसे करेंगे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में पता चल गया, सैलरी के बारे में पता चल गया, देन क्या हमें काम करना पड़ता है इसके बारे में पता चल गया, लेकिन अप्लाई कैसे करेंगे? तो आप अलग-अलग प्रकार की वेबसाइट देख सकते हैं, जो hospital है वेबसाइट वगैरह पे भी निकालते हैं, न्यूज़ पेपर वगैरह में भी निकलता है कि ward boy के लिए यहाँ पे इतना वैकेंसी खाली है, तो आप देख सकते हैं। या फिर नियर बाई आपके कोई hospital है तो वहाँ जाकर के भी आप पता कर सकते हैं कि ward boy का job यहाँ पे वैकेंसी खाली है कि नहीं खाली है। तो यही होता है, पता आपको करना पड़ेगा। अलग-अलग वेबसाइट आप देख सकते हैं, किसी बड़े सिटी वगैरह में आप रहते हैं तो वहाँ पे आप पता कर सकते हैं। बहुत से अलग-अलग प्रकार के यहाँ पे वेबसाइट वगैरह हैं, या फिर जो hospital वगैरह है उनका फेसबुक पेज वगैरह, उनका वेबसाइट वगैरह, उनके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी ये मिल सकता है, या फिर कहीं कॉन्टेक्ट है आपका थोड़ा बहुत तो वहाँ पता कर सकते हैं। गवर्नमेंट hospital का भी कुछ इसी तरह से प्रोसीजर होता है, लेकिन यहाँ पे मैक्सिमम जो है संविदा पे होता है, तो कहीं ना कहीं कुछ कांटेक्ट के थ्रू या फिर कहीं ना कहीं न्यूज़पेपर वगैरह में निकल जाता है, तो इस माध्यम से सभी को ward boy का जो job है वो मिलता है। I hope कि ward boy के बारे में जो भी आपका डाउट था वो कम्प्लीटली क्लियर हो गया होगा, और अगर आप एक ward boy बनना चाहते होंगे तो कंप्लीट जानकारी आपको मिल चुकी होगी। फिर भी अगर किसी प्रकार का डाउट है कोई तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा। बाकी फाइनली अगर ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बाय बाय।